गढ़वाल का प्रवेश द्वार कहे जाने वाला Kotdwar अपने नाम से ही जाना जाता है, क्योंकि यह अपने प्रसिद्ध टेम्पल Siddhbali Mandir और कर्णाश्रम के लिए जाना जाता है। Siddhbali Mandir में जहां गुरु गोरखनाथ को इसी जगह सिद्धि प्राप्त हुई थी, वहीं हनुमान भगवान ने यहाँ अपने दर्शन भी दिए थे। जहाँ कर्णाश्रम ऋषि कर्ण का आश्रम था, यहीं वीर भरत ने जन्म भी लिया था, जिसके फलस्वरूप देश का नाम भारत पड़ा। अठारह सौ नब्बे में यहाँ अंग्रेजों ने रेलवे स्टेशन भी स्थापित किया और बस यहीं से Kotdwar ने विकास की प्रगति शुरू करी और आगे चलकर ये आज का Kotdwar बन गया। दोस्तों, आप देख रहे हैं nainital mania YouTube channel. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम Kotdwar नाम की वजह को जानते हैं कि आखिर इसका नाम Kotdwar क्यों पड़ा। Kotdwar का सर्वप्रथम नाम खोदार हुआ करता था, क्योंकि यह जगह खोह नदी के किनारे स्थित थी। जहां यह खोह नदी किसी समय हिमालय से निष्कासित होती थी, तब प्राचीन काल के लोग इसकी पवित्रता के चलते इसे खोदार बुलाते थे। Kotdwar का सर्वप्रथम नाम Kotdwar हुआ करता था, क्योंकि यह जगह खोह नदी के किनारे स्थित था। ये सामने आप खोह नदी को देख सकते हैं, जिसके ठीक बगल में Kotdwar स्थित है। जब इस जगह का नाम खोदार हुआ करता था, तब यहाँ मौर्य साम्राज्य, कत्यूरी राजवंश और पवार वंश का शासन था। लेकिन जब यहाँ गोरखा शासनकाल शुरू हुआ, तब इसका नाम खोदार से हटाकर खोह Kotdwar रख दिया गया। लेकिन अठारह सौ पचास के आते आते इसका नाम Kotdwar ही रखा गया, क्योंकि यह जगह पहाड़ों के काफ़ी करीब थी और पहाड़ियों की तरफ जाने वाले मार्ग के कारण इसका नाम Kotdwar रख दिया गया, जहां कोट का अर्थ पहाड़ी हुआ और द्वार का अर्थ दरवाज़ा हुआ। Kotdwar का इतिहास ज़्यादा पुराना नहीं है, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से ही Kotdwar में डेवलपमेंट का कार्य शुरू किया गया था। असल में Kotdwar को गढ़वाल का उस समय भी प्रवेश द्वार कहा जाता था, क्योंकि यह आखिरी प्लेन क्षेत्र था जहां से गढ़वाल की तरफ पहाड़ी क्षेत्र शुरू होता था। तब अंग्रेजों ने शाहजहांपुर से लेकर Kotdwar तक रेल लाइन बिछाई, क्योंकि Kotdwar में अंग्रेजों का थोक व्यापार का कार्य काफ़ी अच्छा चलता था, जहां से लोग आटा, चावल, मिल, तेल, प्लास्टिक और रबर काफ़ी मात्रा में खरीदते थे, क्योंकि Kotdwar के बाद सभी जगह पहाड़ी इलाका हुआ करता था। इतिहासकार बताते हैं कि देहरादून और हल्द्वानी से ज़्यादा व्यापार अंग्रेज लोग Kotdwar में करते थे, इसीलिए Kotdwar में विकास के लिए अठारह सौ तिरासी में रेल लाइन कार्य को शुरू किया गया और अठारह सौ नब्बे के आते आते Kotdwar में रेलवे स्टेशन की शुरुआत हुई, जिसे आप अभी देख रहे हैं।
दोस्तों, इस वीडियो को आपने यहाँ तक देख लिया है तो nainital mania YouTube channel को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो से आप निरंतर अपडेटेड रह सकेंगे। रेलवे स्टेशन बन जाने के बाद अंग्रेज लोग ट्रेन से लकड़ियों का कारोबार करते थे और उन्नीस सौ एक से इसी रेलवे स्टेशन से पैसेंजर ट्रेन चलना भी शुरू हुई, जिसमें अंग्रेज लोग ही जाया करते थे। अब अठारह सौ सत्तानबे से Kotdwar का नगर विकास शुरू हुआ और उन्नीस सौ एक में इसे एक नगर का दर्जा प्राप्त हुआ। और जब उन्नीस सौ एक में Kotdwar की जनसंख्या काउंटिंग करी तब इसकी जनसंख्या महज एक हज़ार उनतीस थी और धीरे धीरे Lansdowne और टुकड्डा जैसी जगहों का विकास कार्य शुरू होने लगा, जहां Kotdwar से कुछ परिवार यहां आकर रहने लगे। और उन्नीस सौ इक्यावन में यहां पहली नगर पालिका की भी स्थापना हुई और तब Kotdwar के कई हिस्सों में लाइट भी पहुंच चुकी थी। Kotdwar का मौसम समशीतोष्ण है, जिसका अर्थ जाड़ों में यहाँ कठोर ठंड और गर्मियों में गर्म। जाड़ों में अक्सर यहाँ बर्फबारी भी हो जाती है। तब बर्फबारी के दौरान Kotdwar अमेरिका के शहरों की तरह लगता है। Kotdwar अपने Siddhbali Mandir और कर्णाश्रम के लिए जाना जाता है, जहां Kotdwar के नाम के आगे कर्णनगरी Kotdwar लगाने की भी मांग उठ रही है। यहाँ का Siddhbali Mandir काफ़ी खास है, लेकिन मैं इसकी कंप्लीट वीडियो किसी एक नई एपिसोड में बनाऊंगा। Kotdwar के पास ही एक सुंदर सी जगह चरेक है। चरेक यहाँ का इतना सुंदर है जिसे कश्मीर का गुलमर्ग कहा जाता है। चरेक कितना सुंदर और प्राकृतिक सौंदर्य से भरा हुआ है, जिसे आप वीडियो में अभी देख रहे हैं। Kotdwar यदि आप आने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो Kotdwar आपका welcome करता है, क्योंकि यहाँ से आप Lansdowne, दुगड्डा, Siddhbali Mandir, कर्णाश्रम और चरेक आदि स्थानों में जा सकते हैं जो Kotdwar के आसपास ही हैं। इतनी खूबसूरत जगहों के कारण Kotdwar को अक्सर लोग मेरी जान Kotdwar कहते हैं। उम्मीद करता हूँ कि Kotdwar की संक्षिप्त जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी और यदि हाँ तो वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें और साथ ही में नए लोग nainital mania YouTube channel को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो से आप निरंतर अपडेटेड रह सकेंगे। तो दोस्तों, आज के एपिसोड में बस इतना ही। मैं हूं आपका दोस्त संदीप, फिर से मिलेंगे एक नए एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।